अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक सेल्फी Moazzam Fakhar में खुश आमदीद। नाम है बहुत जनरल साहब और एक जनरल साहब के साहबजादे इस वक्त बहुत ही ज़्यादा मुतहर्रिक होते हुए नजर आ रहे हैं। ना सिर्फ मुतहर्रिक हो रहे हैं बल्कि वो Pakistan की अहम तरीन सियासी जमात के सरकर्दा कायदीन के दाएं बाएं नज़र आ रहे हैं, उनके पोलिटिकल फंक्शन के अंदर नज़र आ रहे हैं, अपना चेहरा दिखाने की कोशिश कर रहे हैं और ये तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि जनाब ਅਸੀਂ ਆਇਆ ਤੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਤੇ ਹੱਥ ਨਾ ਪਾਣਾ। और ये वही लोग हैं जो किसी न किसी तरीके से 9 मई के वाक़यात में भी मुलव्वस रहे हैं, क्योंकि इनके अंदर भी यूथियापा वायरस बहुत ही ज़्यादा कसरत से पाया जाता है। अब इन लोगों का ख़ास तौर पर हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप जिन जो 9 मई के साथ जिनका कोई ताल्लुक नहीं है, चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, उनकी सफ़ों में आना इनफैक्ट इस बात का इशारा है कि वो ये चाहते हैं कि Imran Khan वाली लड़ाई इनके गले में भी पड़े, इनको भी रगड़ा लगे, क्योंकि इसके लिए तासुर देने की कोशिश की जाएगी कि जनाब हम अकेले नहीं, ये तमाम लोग भी ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨੇ। और अगर इस तरह का तासुर मिलेगा तो कोई यकीनी तौर पर जो Imran Khan साहब के साथ जो सख्ती आने वाली है या उन पर जो सख्ती आ चुकी है उसका रुख भी तब्दील होगा, क्योंकि इन लोगों ने सामने हमारी जो पॉलिटिकल एलीट है उनकी शक्लें दिखाकर अपने लिए मराआत हासिल करनी है। और ये जो मशवरा है मेरा, हाथ बांध के दस्त बदस्ता मशवरा समझ लें, मशवरा देने की खैर तो मेरी कोई हैसियत इसलिए शुदा मशवरा समझ लें, दरख्वास्त समझ लें, इल्तिजा समझ लें, वो यही है कि जनाब ये जो खामखा जनरल के जनरल रिटायर्ड के नाम से इंस्पायर ना हो, इसका प्रेशर ना लें। वो ये देखें कि जनाब ये जो जनरल रिटायर्ड साहब हैं या उनके जो साहबजादे हैं, इनकी ओरिजिनल स्टैंडिंग्स कहाँ पर रही हैं और कैसे रही हैं, और क्या ये किसी तरीके से आपको इस्तेमाल तो नहीं कर रहे। और अगर इस मशवरे पर अमल दरामद किया जाएगा तो शायद कुछ बचत हो जाए। आप यकीनी तौर पर जानना चाहेंगे कि जनाब ये मशवरा किसके लिए है, तो जनाब ये मशवरा है Pakistan मुस्लिम लीग नून के जो सरपरस्त आला हैं, जो कायद हैं, जो रहबर हैं, जो एडिटर इन चीफ हैं, जो कमांडर इन चीफ हैं मुस्लिम लीग नून के, नवाज शरीफ साहब की साहबजादी यानी यानी मरियम नवाज साहिबा के लिए है। ये मशवरा क्यों है? इस वक्त कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो मरियम नवाज साहिबा को जिनको बहुत ही ज़्यादा मीनिंगफुली देखना चाहिए, और वो कौन से जनरल साहब और जनरल साहब के साहबजादे हैं जो इस वक्त मरियम नवाज साहिबा से या मरियम नवाज साहिबा के पॉलिटिकल फंक्शंस में उनके दाएं बाएं नजर आते हैं। सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा, बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है। लेकिन उससे सामने जो पिछली वीडियो का थोड़ा सा कनेक्शन है वो इस वीडियो के साथ जोड़ूंगा, यानी हुकूमत Pakistan और आईएमएफ। पिछली वीडियो में मैंने आपसे कहा था कि अगले 48 घंटों में जो है कोई एक अहम फैसला लिया जा रहा है, कोई बड़ा फैसला लिया जा रहा है, और यकीनी तौर पर यह बड़ा फैसला Pakistan की मईशत के हवाले से था। और मैंने आपको ये बताया था कि जो डेवलपमेंट्स होती चली जा रही हैं तो इसहाक डार साहब की जो स्पीच होगी, जो शायद जो है आज हो या शायद मंडे को हो, इस स्पीच के अंदर इसहाक डार साहब जो है वो बताएंगे कि जनाब वो किस तरफ खड़े, वो कॉइन की फ्लिप किस तरीके से करेंगे। और वो तकरीर जो इसहाक डार साहब की तरफ से होनी थी वो आज ही होगी, मंडे तक उन्होंने इंतज़ार नहीं कराया। और आज नेशनल असम्बली में इसहाक डार साहब ने जो ऐलानात किए वो इसी सिमत की तरफ इशारा कर रहे हैं कि हुकूमत और आईएमएफ दोनों सेम पेज पर पहुंच गए हैं। आईएमएफ के मुतालबात के ऊपर हुकूमत ने जो टैक्सेशन है उसमें इजाफा भी कर दिया है और मज़ीद टैक्सेस जो है वो बढ़ाने का फैसला कर लिया गया है। ख़ास तौर पर जो मज़ीद 219 अरब रुपए के गवर्नमेंट ने टैक्स लगाने का फैसला किया है। पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी पचास रुपए से बढ़ाकर साठ रुपए यानी दस रुपए पर लीटर इसमें इजाफे का फैसला किया है। और इसके साथ साथ आईएमएफ का मुतालबा था इंपोर्ट्स पर से पाबंदियां ख़त्म करने का, तो इसहाक डार साहब ने ये जो पाबंदियां हैं इंपोर्ट्स के ऊपर ये भी ख़त्म करने का फैसला कर लिया है। अब इस तरह ये जो टैक्स रेवेन्यू का जो कलेक्शन का जो टारगेट था नौ हज़ार चार सौ पंद्रह अरब रुपए कर दिया गया है। इससे पहले ये टारगेट नौ हज़ार दो सौ अरब रुपए था। इसका इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि इस सारे अमल में ख़ास तौर पर हमारे जैसी सोसाइटीज़ में ये बात बहुत ही ज़्यादा मैटर करती है कि आम आदमी को किस तरह का रिलीफ दिया गया है। और आपको मालूम है कि इस वक्त है गर्मियाँ और गर्मियों के अंदर ये जो बिजली है इसका इस्तेमाल बढ़ जाता है। और अभी कुछ देर पहले जो है खुर्रम दस्तगीर साहब उनकी तरफ से एक ट्वीट सामने आया था जिसमें उन्होंने बताया था कि जनाब इस वक्त बिजली की जो डिमांड है वो ऑल टाइम हाई है और तकरीबन तीस हज़ार मेगावाट से बिजली की डिमांड जो है वो क्रॉस कर चुकी है। और इस वक्त बिजली का जो शॉर्टफॉल है वो तकरीबन दो तकरीबन छः हज़ार मेगावाट के करीब है। लिहाजा ये जो लोड शेडिंग है ये अब शुरू हो रही है और लोड शेडिंग के अभी मज़ीद आगे बढ़ने का इम्कान पाया जाता है। अलबत्ता इस जो इसहाक डार साहब ने जो आज तकरीर की है इसके अंदर उनका ये कहना है कि पेंशन इस वक्त बहुत बड़ा इशू है और हमारे जो रिटायर्ड मुलाजमीन हैं उनको गवर्नमेंट ऑफ Pakistan पेंशन पे करती थी। अब वो ये कहते हैं कि ये जो पेंशन है ये हमारी जो सैलरी बजट है उससे बढ़ती चली जा रही है और ये भी एक इतना बड़ा सफ़ेद हाथी बनता जा रहा है जिसको हम कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। और उसके साथ साथ उन्होंने इस बात का भी इजहार किया है कि एक से ज़ायद पेंशन की अदायगी को बंद किया जाए। होता यह था कि एक बंदा एक महकमे से रिटायर हुआ, दूसरे महकमे के अंदर चला गया, वहां पर भी उसका जो है वो टर्म पूरी हुई, वहां से भी उसकी तनख्वाह शुरू हो गई, वहां से भी उसकी पेंशन शुरू हो गई, तो दो दो तीन तीन पेंशनें लेते थे। अब ऐसा नहीं होगा। आ, ये जो दूसरी नौकरी करने पर पाबंदी नहीं है, करें, लेकिन वो पेंशन लेस होगी और साथ वो अगर तनख्वाह लेगा तो उसको फिर पिछली पेंशन नहीं मिलेगी। इस तरह का कोई वो फार्मूला करने जा रहे हैं। और इसके साथ साथ।
ये बात भी है कि ग्रेड सतारह से ऊपर के तमाम अफसरान एक पेंशन ले सकेंगे। पेंशनर शरीक हयात के इंतकाल के बाद फैमिली को दस साल तक आ, मिल सकेगी। और इसके साथ साथ उनका ये कहना है कि इसहाक डार साहब का कि जनाब एक हम खसूसी जहाज़ चला रहे हैं कल, और जहाज़ जाएगा अरकान पार्लियामेंट को लेकर सऊदी अरेबिया, और वो जहाज़ लाया जाएगा खसूसी तौर पर अरकान पार्लियामेंट को हज कराने के लिए। और इसहाक डार साहब ने कहा है कि जनाब जो जो अरकान असम्बली जाना चाहते हैं वो हमारी फ़्लाइट में बैठे, तीन सौ की तीन सौ साढ़े तीन सौ की ऑलमोस्ट कैपेसिटी होती है जहाज़ में। उन्होंने कहा जनाब कल आओ, जहाज़ में बैठो, हज करने जाओ और वहाँ पर बैतुल्लाह शरीफ में हज के मौके पर मस्जिद नबवी में जाएं और जाकर Pakistan को माशी मुश्किलात से निकालने की ख़ास तौर पर दुआ करें। यानी अब जो मामलात हैं वो दवा से बढ़कर दुआ की तरफ चले गए हैं। और क्योंकि अभी तक जो I am F है उसके ये वाले मुतालबात को तस्लीम करने के बावजूद अभी तक ग्रीन सिग्नल नहीं मिला। अलबत्ता ये बगलें ज़रूर बजाई जा रही हैं कि जनाब ग्रीन सिग्नल भी मिल जाएगा और ये जो मुआहिदा है ये बहुत जल्द कंप्लीट हो जाएगा। और वज़ीर आज़म साहब ने भी इस बात का जिक्र किया है अब से कुछ देर पहले कि जनाब माशी बहाली अव्वलीन तरजीह है और ये जो I am F के साथ डील है ये हतमी मराहल तक पहुंच चुकी है और बहुत जल्द इसका स्टाफ लेवल एग्रीमेंट का ऐलान कर दिया जाएगा कर दिया जाएगा तो बहुत अच्छी बात है। अलबत्ता जो पॉलिटिकल बहरान है यकीनी तौर पर वो भी अभी अपनी तमाम तर शिद्दतों के साथ मौजूद है। अब इसके साथ जो इम्पोर्टेंट पहलू है वो ये है कि हमारा जो इस वक्त पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ डिटीरिएट हो रहा है और जैसे जैसे इलेक्शंस का टाइम करीब आ रहा है पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में भी तेज़ी आ रही है, नए इत्तेहाद बन भी रहे हैं और कुछ इत्तेहाद टूट भी रहे हैं। लिहाजा ये जो सरगर्मियाँ हैं इनको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इसी तरीके से कल मैंने आपको बताया था कि निगरान वज़ीर आज़म की दौड़ में जनाब जो है मोहसिन बेग साहब और उनके साथ नजम सेठी साहब आ चुके हैं लाइन में। अब पता चला है कि एक और मीडिया टाइकून भी इस गेम के अंदर सामने आ चुके हैं। मन लाता है कि जो केयर टेकर जो सेटअप बनेगा वो सारे के सारे जर्नलिस्टों पर ही बनना है। दुनिया न्यूज़ के जो मालिक हैं जनाब मियाँ आमिर महमूद साहब, उनकी एंट्री भी हो गई है बतौर केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर के लिए। अब इसका मतलब ये है कि तीन नाम आ चुके हैं और चौथा नाम ऑप्टिमा के गौहर एजाज साहब का है, यानी ये चार नाम अब तक केयर टेकर सेटअप के लिए सामने आए हैं और ये कुर्रे फाल अब किसके नाम निकलेगा ये इंपॉर्टेंट बात है। अलबत्ता ये बात ज़रूर है कि अगर establishment का घोड़ा ही चलेगा तो फिर फैसला होगा जनाब मियाँ आमिर महमूद और मोहसिन बेग साहब ही इस मामले में मुझे अभी तक हॉट फेवरेट नज़र आ रहे हैं और शायद मुमकिन तौर पर ये जो कुर्रा फ़ाल है ये बेग साहब के नाम ही मुझे अभी तक निकलता हुआ नज़र आ रहा है। बाकी अल्लाह बेहतर जानता है कि ये मामला किस तरीके तक आगे पहुँचेंगे। अलबत्ता नौ मई यकीनी तौर पर बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है और जैसे जैसे वक्त आगे गुजरता जा रहा है, नौ मई के हवाले से जो इकदाम हैं या वो तमाम एक्शंस जिनका वादा किया जा रहा था और वो एक्शंस नहीं लिए जा रहे थे, उस हवाले से जो तशवीश है वो बढ़ती चली जा रही है। अभी जो खबर मैंने आपको आगाज़ में दी थी, यानी एक रिटायर्ड General साहब और उनके साहबजादे की एक्टिविटीज़ जो ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून के साथ नथी होगी और ख़ास तौर पर मरियम नवाज साहिबा के साथ अपने आप को अलाइन करके वो कुछ तासुर देने की कोशिश कर रहे थे, ये एक बहुत ज़्यादा अलार्मिंग बात है। एक लेफ्टिनेंट General हैं रिटायर्ड जनाब General अजहर साहब। General अजहर साहब के साहबजादे हैं बिलाल अजहर साहब। बिलाल अजहर साहब जो है वो आजकल बहुत ज़्यादा एक्टिव हुए हुए हैं मुस्लिम लीग नून के अंदर। ये बिलाल अजहर साहब जो हैं ये प्राइवेटाइजेशन कमीशन में भी काम कर चुके हैं और वहाँ से इनको मेरा ख्याल है कि टाटा बाय बाय किया गया था, क्योंकि वहाँ पर इनकी कुछ सरगर्मियाँ भी, आपको पता है जर्नैलों की औलाद के अंदर भी कुछ इस तरह के वायरसेस आ जाते हैं कि वो अपने आप को भी जर्नैल ही समझ रहे होते हैं। लिहाजा इस तरह की कुछ वहाँ पर एक्टिविटीज़ थी और उन एक्टिविटीज़ की बिना पर जनाब बिलाल अजहर साहब को टाटा गुड बाय कह दिया गया था और फिर उसके बाद से वो मुख्तलिफ जो जर्नैलों की औलादें जिस तरह के काम करते हैं ये भी वैसे ही सरगर्मियों में मुलव्वस थे। और प्रोजेक्ट Imran Khan के लॉन्च होने से लेकर नौ मई तक ये जो बिलाल कियानी साहब हैं, अजहर कियानी साहब हैं, सॉरी, ये पीटीआई के नेटवर्क पर बहुत ही ज़्यादा इन्हिसार भी करते थे और दोस्तों की महफिलों में बैठकर जनाब Imran Khan के कसीदे पढ़ा करते थे और मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप पर तबर्रा किया करते थे, उनको बुरा भला कहते थे। ये आपको पता है कि ये प्रोजेक्ट Imran Khan की ये एक ख़ास रवायत थी कि उसी के ज़रिए ये जो प्रोपेगेंडा है टॉप टीयर लीडरशिप के वो फैलाया जाता था और उनको चोर डाकू लुटेरा साबित करने के लिए फाइलें भी बनाई जाती थी, बयानबाजी भी किए जाते थे, झूठे रिकॉर्ड भी मेंटेन किए जाते थे, प्रोग्राम भी कराए जाते थे, इंटरव्यू भी कराए जाते थे, सोशल मीडिया कैंपेन भी चलाई जाती थी। ये सब कुछ एक किसी सिलसिले की कड़ी था और ये उससे आगे बढ़ता था। ये साहब भी जो हैं जनाब बिलाल अजहर साहब, ये भी इन तमाम एक्टिविटीज़ के अंदर भी मुलव्वस रहे हैं। उसके बाद ये जो है आजकल एक्टिविटी है इनकी बहुत ज़्यादा मरियम नवाज़ के करीब नज़र आ रहे हैं। पीटीवी के अंदर इनका बड़ा आना जाना है। पीटीवी के अंदर बहुत सारे जो प्रोग्राम्स करंट अफेयर्स के और उसके साथ साथ एंकर्स, उनके साथ इनका बड़ा रिलेशन पाया जाता है। बताया ही जाता है कि ये पीटीवी के मामलात पर जो वज़ारत इत्तलाआत व नशरियात की वज़ीर हैं मरियम औरंगज़ेब साहिबा, उनके लिए मुखबरियाँ भी तलाश करते हैं और फिर उसके अगेंस्ट ये जो जो कुछ इन्होंने करना है वो ये करते हैं। और इसी से आगे बढ़कर आ, जो बिलाल साहब है उन्होंने एक और अपना जो रंग रूप है वो भी वहाँ पर भर्ती कराया है और इस वक्त ये एक अपनी किसी करीबी खातून के लिए टिकट लेने के लिए भी इस वक्त बहुत ज़्यादा सरगर्म है। इसका मतलब ये है कि ये जो कार्रवाइयाँ हैं ये शुरू भी हो चुकी हैं और एक ख़ास एजेंडे के तहत इनको आगे बढ़ाया जा रहा है, जो इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि जनाब ये जो चीज़ें हैं अगर उनको सीरियसली ना देखा गया तो ये जो लोग हैं, ये जो यूथिया वायरस है और ये यूथिया वायरस से मुतासरा अफराद हैं, ये अगर मुस्लिम लीग नून की सफ़ों में आएंगे या किसी भी जमात में, किसी जमात में शामिल होना अलग बात है, वहाँ पर जाकर मुखबरियाँ करना, जासूसियाँ करना या दूसरी जमात के एजेंडे के तहत यहाँ पर आना बाई डिज़ाइन, वो एक बिल्कुल मुख्तलिफ चीज़ है। और ख़ास तौर पर 9 मई के वाक़यात के बाद अगर ये मरियम नवाज़ के इर्द गिर्द, उनके जलसों में, जुलूसों में, उनकी गाड़ियों में इर्द गिर्द नज़र आएंगे तो फिर ये तासुर देने की कोशिश की जाएगी। कल को आप देखेंगे कि ऐसी कोई चीज़ सामने आ सकती है जिसके अंदर बताया ये जाएगा कि जनाब ये बंदा जो है ये आपको जिन्ना हाउस के करीब नज़र आया था और ये बंदा आपको मरियम नवाज़ के करीब नज़र आ रहा है। और फिर ये तासुर देने की कोशिश की जाएगी कि 9 मई के वाक़यात में पीटीआई मुलव्विस नहीं है, बल्कि ये मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी हुक्मरान इत्तेहाद की एक साजिश थी जिसको एग्जीक्यूट कराया गया। और इन तस्वीरों में, इन जलसों में, इस पीटीवी के अंदर मरियम औरंगज़ेब के सामने खुश गपियों के जब इस तरह के एविडेंसेस सामने आएंगे तो फिर इस प्रोपेगेंडा को शिकस्त देना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। लिहाजा आप वेलकम करें, तमाम लोगों को करें, जनरल्स के औलादों का बहुत अच्छे तरीके से वेलकम करते हैं, लेकिन ये ज़रूर देख के करें कि ये जो एक्टिविटीज़ है ये कहीं इस तरीके से कोई डिज़ाइन तो नहीं है जिसका मकसद बुनियादी तौर पर आपको हिट करना। ज़रूर इजहार कीजिएगा। आपको बहुत।